पेट के निचले हिस्से यानी पेडू के दर्द के लिए अपनाए ये उपाए 1. बर्फ बर्फ का इस्तिमाल करने से आपको कमर और पेडू दोनों के ही दर्द से राहत पाने में मदद मिलती है इसके लिए आप आईस बैग या फिर बर्फ के टुकडों को कॉटन के कपडों में डाल कर अच्छे से अपनी कमर और पेडू की सिकाई करें बर्फ का इस्तिमाल करने से आपकी वो जगह सुनन हो जाती है जिससे आपको दर्द का अहसास नहीं होता है आपको जब भी दर्द का अहसास हो आप इसका इस्तिमाल कर सकते है 2. मालिश करें मालिश करने से आपके शरीर के अंगों में रक्त का प्रभाव अच्छे से होने के साथ आपकी मानस्पेशियों को भी मजबूत होने में मदद मिलती है जिसके कारण आपको दर्द से राहत मिलती है इसके लिए आप सरसों, तिल या बादाम के तेल का इस्तिमाल कर सकते है आप चाहे तो इन्हें गुंगुना करके इनका इस्तिमाल कर सकते है यदि आप कुछ दिनों तक नियमित अच्छे से अपनी कमर की मसाज़ करते हैं तो इससे आपको जरूर फाइदा मिलगा 3. गरम पानी से सिकाई करें गरम पानी की सिकाई से आप पेजो और कमर दोनों के दर्ट से ही आसानी से राहत पा सकते हैं क्योंकि गरम पानी से सिकाई करने से आपकी मानस्पेशियों में कम खिचाब होता है और खून का दोरा बढ़ने में मदद मिलती है, साथ ही आपको दर्ट से राहत मिलती है आप गरम पानी से नहा भी सकते हैं, इससे भी आपको फाइदा मिलगा महिलाओं को पीरियद्स के दौरान होने वाले दर्ट से बचने के लिए यह नुस्खा बहुत काम आता है आप एक मुठी नमक को किसी कड़ाही में डालकर अच्छे से गरम कर लें और उसके बाद उस नमक को किसी सूती कपडे में डालकर जिस हिस्से में भी दर्ट है में ऐसे पोशक तत्वों को शामिल करें जिससे आपकी हड़ियों और आपके शरीर को अच्छे से पोशन मिल सकें पेडू के दर्ट से राहत के लिए आपको मेगनीशियम यूग ताहार का सेवन करना चाहे इसके अलावा कमर दर्ट से बचने के लिए आप प्रोटीन, केल्शियम, आयरन, पोटेशियम, आदिका भरपूर मात्रा में सेवन करें 6. बढ़ता हुआ वजन भी आपके लिए परेशानी का कारण बनता है इसलिए अपने वजन को भी नियंतरित रखना चाहिए आज की वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो को खत्मिस शायरी पर करते है इत्तिफाक अपनी जगह, खुशकिस्मती अपनी जगह, खुद बनाता है जहां में आदमी अपनी जगह अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें